तो आज हम बनाएंगे उड़द दाल की adauri। इसे बनाना बहुत ही आसान है, आप इसे महीनों स्टोर करके रख सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो हमने यहाँ पर लिए है बिना छिलके वाली 500 ग्राम उड़द की दाल। इस तरह का दाल आपको आसानी से मार्केट में मिल जाएगा। पहले हम इसे इसका कंकर वगैरह जो है हम इसे चुन लेंगे, साफ़ कर लेंगे। आप इसे किसी भी थाली या फिर प्लेट में रख के इस तरह से साफ़ कर सकते हैं। अगर नहीं चुनेंगे तो ये थोड़ा किचकिच हो जाएगा और दांतों में पड़ेंगे। तो साफ़ करने के बाद हम इसमें डालेंगे हम पानी। उसके बाद हम इन्हें हाथों से अच्छे से मसलेंगे, क्योंकि जो मार्केट में जो दाल मिलती है सब में पॉलिश हुआ रहता है, इसीलिए हम इन्हें अच्छे से मसलते हुए दो बार अच्छे से धो लेंगे दाल को। तो हमने यहाँ पर अच्छे से धो के साफ़ कर लिए हैं। उसके बाद इसमें हम डालेंगे पानी और पानी डालने के बाद इसे ढक देंगे और इसे रात भर के लिए भिगो के रख देंगे फूलने के लिए। जितना ज़्यादा देर तक इसे फूलने के लिए रखेंगे उतना ही अच्छे बनेंगे। तो रात भर फूलने के बाद देखिए हमारा दाल है वो अच्छी तरह से फूल गया है। आप इसे हाथ में लेके इस तरह से दबाते हुए चेक कर सकते हैं कि दाल जो है वो फूला है या नहीं। इसे रात भर भिगोने के बाद दाल अच्छी तरह से फूल जाती है। अगर आपके पास कम टाइम हो तो फिर भी पाँच से सात घंटे के लिए ज़रूर भिगो के रखें। उसके बाद हम उसे अच्छे से धो के उसका पानी जो है हम निकाल लेंगे। उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर मिक्सी जार। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दाल। दाल को हम हल्का सा पानी के साथ ही हम डालेंगे। दाल जब एकदम सूखा रहेगा तो वो अच्छे से पिसेगा नहीं और जो हमारा adauri है वो थोड़ा हार्ड हो जाएगा, इसीलिए हल्का हल्का पानी के साथ ही इसमें दाल को डालें। उसके बाद ढक्कन लगा के इन्हें अच्छे से पीस लें। तो देखिए दाल हमारा यहाँ पर अच्छे से पिस गया है। इस तरह से चेक कर सकते हैं। दाल को हमें एकदम बारीक पीसना है। उसके बाद आप इसे किसी भी बर्तन में निकाल लें। बर्तन जो है वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए ताकि मिक्स करने में आसानी हो। इसी तरह बाकी बचे दाल को भी हम पीस लेंगे। तो हमने यहाँ पर देखिए सभी दाल को पीस लिए हैं। उसके बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, अच्छे से मसल मसल के इसको हम मिलाएंगे ताकि जो हमारा दाल है वो हल्का हो जाए और हमारी adauri जो है वो अच्छी बने। इसीलिए हम इन्हें अच्छे से थोड़ी देर तक इन्हें मसलेंगे। अब जो है हमारा adauri का बैटर वो पूरी तरह से तैयार हो गया है। आप इसे इस तरह से चेक कर सकते हैं। एक कटोरी में पानी डाल के इसमें आप थोड़ी सी दाल की लोई इस तरह से इसमें डालें। तो डालते ही देखिए हमारा जो लोई है वो कितना अच्छा से ऊपर आ गया है। जब इस तरह से पानी में तैरने लगे तब समझिए कि जो हमारा जो बैटर है वो अच्छे से तैयार हो गया है।
उसके बाद हमने यहाँ पर लिए हैं एक सूती कपड़ा। आप इसे कोई भी सूती कपड़ा ले सकते हैं। हमने यहाँ पर पुराने बेडशीट का इस्तेमाल किए हैं, उसको हम उल्टा करके बिछाए हैं। जहाँ पर आपका जो धूप पूरा अच्छी तरह से आती हो वहीं पर आप बिछाएं। उसके बाद दाल को हम इस तरह से हाथ में लेंगे और इसके छोटी-छोटी बड़िए बनाते हुए नीचे हम गिराएंगे। आप चाहे तो इसे बड़ी साइज का भी बना सकते हैं। छोटी साइज का बनाने से क्या होता है कि ये जल्दी सूख जाते हैं। अगर हाथों में दाल चिपकने लगे तो बीच में आप हाथों को पानी से भिंगा लें। आप इसे सुबह का टाइम ही बनाएं ताकि जो इसमें दिन भर का धूप अच्छे से लगे। जब सारे adauri बनाने के बाद आप इसे चार या पाँच दिनों तक अच्छे से धूप लगाएं। इसे आप साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं किसी भी डब्बे में। तो दो दिनों तक यहाँ पर धूप में रखने के बाद हमारा adauri है वो कुछ इस तरह का हो गया है। तो इसको हम निकालेंगे। इसको निकालने से पहले इसे कपड़े के नीचे हाथ रख के उसके बाद इस तरह से इसको निकालेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से निकल जाएगा, कपड़ा में भी बिल्कुल भी नहीं लगा रहेगा। देख सकते हैं एकदम क्लीन है। अगर एक दिन में अच्छे से धूप लगा हो तो आप इसे एक दिन में भी निकाल सकते हैं। अगर निकालने के बाद ज़रा सा कपड़ा में रह जाता है चिपका हुआ तो आप उसे ना निकालें, उसे दो दिन तक अच्छे से धूप लगने दें, उसके बाद ही निकालें। इसी तरह सारे adauri को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने सभी adauri को निकाल लिए हैं। उसके बाद हम इन्हें दो से तीन दिनों तक अच्छे से धूप लगाएंगे। अब जो है यहाँ पर हमारा adauri जो है अच्छे से सूख गया है, बहुत ही बढ़िया बना है। आप इन्हें कढ़ाई में भी बना सकते हैं या फिर कुकर में भी बना सकते हैं, बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो adauri को सूखने के बाद आप इसे कोई भी एयर टाइट डब्बे में इसे भर के रख लें, या फिर प्लास्टिक का हो या फिर स्टील का, किसी भी डब्बे में आप इसे रख सकते हैं। इसे साल भर के लिए स्टोर कर सकते हैं। इसी तरह adauri या फिर इसे बड़िया भी बोलते हैं, इसे आप घर पे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो आप लोग इसे घर पे बना के ज़रूर ट्राई करें। उम्मीद है कि ये रेसिपी आप सबको पसंद आएगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर और कमेंट ज़रूर करें। तो अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।